मुझे अपने आप में बहुत ज़्यादा खुशी है कि मैंने झारखंड के लिए इतना बड़ा टाइटल जीता है। तो मैं ये बोलना चाहूँगी कि मैं एक आदिवासी तो ज़रूर हूँ, बट मैं एक झारखंड की बेटी हूँ। ऑलवेज सपोर्ट करें अपने बच्चों को, फैशन इंडस्ट्री के नाम पे भी अगर वो जा रहे हैं तो।
नमस्कार, HD NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ गौरी रानी। झारखंड की बेटियां पढ़ाई लिखाई और खेलकूद के साथ अब ग्लैमर की दुनिया में भी अपना जलवा बिखेर रही हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत और झारखंड का नाम रोशन करने वाली Angelina Mary Tirkey Miss United Nation Earth का खिताब जीती हैं। 10 सालों के बाद वह भारत को क्रॉउन दिलाई हैं। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मिस एंजेलिना मैरी तिर्की हैं, उनसे बात करते हैं और उनकी कुछ संघर्ष भरी कहानी भी आपके साथ साझा करते हैं।
तो मैं बोलूँगी जोहार झारखंड, नमस्ते इंडिया। मेरा नाम Angel Merina Tirkey है और मैं नामकुम की रहने वाली हूँ। और मैं सबसे पहले तो ये बात बोलना चाहूँगी, मुझे अपने आप में बहुत ज़्यादा खुशी है कि मैंने झारखंड के लिए इतना बड़ा टाइटल जीता है। साथ ही साथ मैंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया, तो इंडिया को 10 सालों के बाद पहली बार ये एक हिस्ट्री क्रिएट है कि मिस यूनाइटेड नेशंस अर्थ का टैग मिला है। और मैं सबको ये बोलना चाहूँगी कि जितने भी मॉडलिंग और फैशन की दुनिया है, इस इंडस्ट्री में पहले लोगों की बहुत ही ज़्यादा नेगेटिविटी थी, बट अब इन सारी चीज़ों से लोग बहुत ही आ, मैं बोलूँगी पास्ट हो चुका है। अब एक ये नया क्रिएशन है, नया यूनिवर्स है। मैं सारे लोगों को बोलना चाहूँगी कि that always support करें अपने बच्चों को, फैशन इंडस्ट्री के नाम पे भी अगर वो जा रहे हैं तो, because parents की सपोर्ट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आज मैं यहाँ पे हूँ, मैंने थर्टी कंट्री के साथ में कम्पीट किया था।
वही मैं समझना चाह रही थी कि मिस यूनाइटेड नेशन अर्थ क्या है, क्योंकि कई सारे ऐसे फैशन शो होते हैं, लेकिन ये क्या है?
जी yes yes Miss United Nations Earth focus करता है यूनिटी को। जैसे आप देख सकते हैं, यूनाइटेड मतलब होता है यूनिटी। जितने भी देशों की वहाँ पे आए हुए थे, जितने भी कंटेस्टेंट थे, यूएसए, रशिया, अमेरिका, मैं इंडिया से थी, तो हमारा एक क्रिएट होता है कि सोशल इशू पे भी काम करना। हम सारे लोग सोशल इशू पे काम करते हैं, जैसे हो सके ऑटिज्म स्टूडेंट्स को लेकर, चाइल्ड एम्पावरमेंट को लेकर, वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर। तो यूनाइटेड मतलब होता है सारे देशों के लोग को बुला करके वहाँ पर एक बॉन्डिंग क्रिएट करना, क्योंकि ये बस सात दिनों का पैजन नहीं होता है, बल्कि ये एक बॉन्ड क्रिएट होता है। जैसे भी मैं बोलना चाहूँगी कि हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर्स भी जाते हैं इंटरनेशनल टूरिंग के लिए, तो वहाँ पे जाकर के वो अपने देशों के लिए काम करता है। और बीइंग मैं एक झारखंड की लड़की हूँ, आदिवासी लड़की हूँ, तो मैं ये बोलना चाहूँगी कि मैं एक आदिवासी तो ज़रूर हूँ, बट मैं एक झारखंड की बेटी हूँ। तो ये मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा गर्व की बात है कि मैं
कैसे आपको कैसे पता चला, फिर कैसे वहाँ तक पहुँची, कब से आप इस फील्ड में हैं, क्या कुछ बताएंगे?
जी मैं पिछले छः सालों से इन फील्ड पे हूँ। सबसे पहले टैग मैंने जीता था जो था मिस खादे इंडिया का, फिर मैं मिस झारखंड रही, फिर मिस इंडिया यूनाइटेड नेशंस रही, फिर मुझे ये मौका मिला कि मैं इंटरनेशनल रिप्रेजेंट कर पाऊँ। तो इस प्लेटफॉर्म को मैं इस प्लेटफॉर्म तक पहुँचने के लिए पिछले पाँच सालों से तैयारी कर रही थी।
5 सालों से आप ग्लैमर के दुनिया में हैं, मिस इंडिया का भी आपने जीता, उसके बाद मिस यूनाइटेड नेशन अर्थ के लिए भी आपने भारत को क्रॉउन दिलाया है 10 सालों के बाद।
यस जीता हुआ था। यस
आगे क्या कुछ आपका फ्यूचर प्लान है, क्या कुछ करना है, क्या कुछ आपने सोचा है आगे को लेकर?
जी, अभी तो मुझे एक्टिंग की लाइन में आगे जाना है। मैं कुछ बहुत प्रोजेक्ट्स भी किया हुआ है मैंने, तापसी पन्नू के साथ मैंने रश्मि रॉकेट मूवी की हुई है। सो, 2 से 3 प्रोजेक्ट्स हैं मेरे, बट अगर मुझे कभी ऐसा मौका मिलता है तो मैं झारखंड के ऊपर मैं एक मूवी बनाना चाहूँगी, because मैं चाहती हूँ कि अगर मैं यहाँ से निकली हूँ, ये मेरा गढ़ है, ये मेरा मदरलैंड है जहाँ से मैं पैदा हुई हूँ, पली बड़ी हूँ, तो मैं इसके ऊपर भी एक मूवी बनाना चाहूँगी। तो मैं आगे चल के कुछ सोशल इशूज़ पर भी काम करना चाहती हूँ। जो सबसे बड़ा इशू है मेरा सोशल इशू ये है ऑटिज़म स्टूडेंट्स को लेकर के, तो मैं ये सारे इशूज़ में भी काम करना चाहूँगी।
आप झारखंड की बेटी हैं, अगर आदिवासी महिला की बात करूँ तो आज देश के सर्वोच्च पद पर पहुंची हैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। अगर हम बात कर ले तो रिया तिर्की भी इंडिया को रिप्रेजेंट की, उसके बाद अब आप तो एक के बाद एक आदिवासी लड़की जो है वो देश और दुनिया का नाम रोशन कर रही है, खासकर झारखंड का नाम रोशन कर रही है।
जी जी जी।
क्या कुछ कहना चाहेंगे उन लड़कियों के लिए जिन्हें लगता है कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता है, बस पढ़ाई लिखाई करके शादी ही करना है या फिर हम कुछ छोटा सा काम कर सकते
हम्म, ओके, सबसे पहले तो मैं बोलूँगी कि जी बहुत अच्छा काम है, रिया तिर्की ने झारखंड को रिप्रेजेंट किया, वो टॉप 8 तक झारखंड को लाई, ये बहुत अच्छी बात है। और सेकेंडरी मैं ये बोलना चाहूँगी कि हमारे ऑनरेबल द्रौपदी मुर्मू जी को हम देख सकते हैं कि वो सेकंड फीमेल है जिन्हें प्रेसिडेंट का पद मिला है, और इस चीज़ के बहुत ही ज़्यादा ऑनर है because being a Jharkhand अगर हम उन चीज़ों को देख सकते हैं कि लाइक मैं ये बोलना चाहूँगी कि हमें उनसे इंस्पिरेशन मिलती है कि आगे और भी ये चीज़ें हो सकती है। थर्डली मैं ये बोलना चाहूँगी कि जितनी भी गर्ल्स है यहाँ पे, जितनी भी हमारी आदिवासी गर्ल्स है, जितनी भी झारखंड की बेटियाँ हैं, मैं उनको ये बोलना चाहूँगी दैट कभी भी गिव अप नहीं करना है, ऑलवेज स्टे स्ट्रांग, हमेशा फोकस रहे और अपना जो लक्ष्य है उसे पाने की हमेशा मेहनत करते रहिए। Because एक कहावत है कि आपको वो लक्ष्य एक ना एक दिन ज़रूर मिलेगी, बट वो एक दिन लाने के लिए आपको अपनी मेहनत करनी है। अगर आप अपनी मेहनत नहीं दिखाओगे तो आपकी मेहनत नहीं रंग लाएगी।
हैं? आपकी मेहनत पिछले पाँच पाँच सालों से चल रही है, लेकिन इस मेहनत के पीछे और कौन-कौन लोग हैं?
सबसे बड़ा सपोर्ट मिला है मेरे पेरेंट्स के थ्रू, मेरे डैड, मेरे मॉम और जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं। Because मुझे लगता है कि मेरे पेरेंट्स ऑलवेज इन सारी चीज़ों को लेकर के फैमिलियर रहे हैं। मेरे डैड एक आर्मी ऑफिसर है और उन्होंने जाकर के देश का सेवा किया बॉर्डर में जाकर। अब ये मेरा टाइम था कि मैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में जाकर के रिप्रेजेंट करूँ। सो ऑलवेज मेरे मॉम डैड ने मुझे इंकरेज किया है। मेरे डैडी ऑलवेज बोलते हैं कि दूसरों की बात ना सुनो, अपने काम में फोकस रखो, मंजिल आपको खुद ना खुद मिलेगी।
आप जब इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही तो क्या कुछ सवाल जवाब थे, खासकर अगर हम झारखंड की बात करें, क्योंकि अगर आप झारखंड की आ, की बात करते हैं तो सबसे पहले ख्याल आता है अच्छा झारखंड, रांची मतलब ध्वनि, ध्वनि का शहर।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी। मैं ये बोलना चाहूँगी कि जी हाँ, झारखंड को धोनी के शहर से जाना जाता था, बट अब जैसे आप देख सकते हैं हमारी प्रेसिडेंट ऑनरेबल द्रौपदी मुर्मू जी हैं, तब उनके नाम से जाना जाएगा, ये और भी गर्व की बात है। तो मैं ये बोलना चाहूँगी कि दैट अभी हमारे जी मुझसे पूछा गया था कि आप झारखंड के बारे में कुछ बताइए, तो सबसे पहले मैंने बोला था कि Jharkhand is famous for its tribal culture और कस्टम, हमारे यहाँ के आदिवासियों के लिए जाना जाता है, प्लस रेनफॉल, वेदर्स, यहाँ पे बहुत सारे रॉ पदार्थ पाए जाती हैं, तो उनके लिए फेमस है, मैंने उनको बताया था।
आपसे क्या सवाल जवाब हुए? आपके घर की अगर बात करें तो घर में किस तरीके का वातावरण है, क्योंकि अगर ग्लैमर की बात करें, फैशन की बात करें तो अगर खास हमारे अगर झारखंड की बात करें तो छोटे राज्यों में ऐसा होता है कि आ, कहा जाता है कि अच्छा काम करो, डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, लेकिन ग्लैमर और फैशन की तरफ हमारे पेरेंट्स मूव करने नहीं देते क्योंकि लगता है कि इसमें करियर नहीं है, लाइफ नहीं है।
जी। हम्म, हम्म।
लेकिन आप, क्योंकि आपके, आपने कहा कि आपके फैमिली सपोर्ट किए, आपके फादर ने सपोर्ट किया, लेकिन इस तरह की भी सोच है सोसाइटी में, आप मानती हैं इस बात को?
जी। जी, मैं ज़रूर इस बातों से मैं सहमत हूँ because अभी भी मैं देख सकती हूँ कि जो बहुत सारे लोग इन चीज़ों से बाहर निकल चुके, बट फिर भी कहीं ना कहीं कुछ फैमिलीज़ की सोच यहीं तक होती है कि मॉडल मतलब एक नेगेटिव वे में वो उनको डिफ़ाइन करते हैं, एक नेगेटिव वे में वो उनको जज करते हैं। तो मैं ये बोलना चाहूँगी कि आप अपनी सोच को बदले, मेंटालिटी को बदले, because model मतलब ये नहीं होता कि आप बस एक रैंप में कपड़े पहन के चल रहे हो। इसका मतलब होता है कि इसके पीछे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल होता है, अपनी मेंटेनेंस होती है, आपकी वोकेबलरी होती है, कम्युनिकेशन होती है और पेरेंट्स का सपोर्ट होना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है because doctor, engineers सब लोग बनते हैं। ऑब्वियसली मुझे भी था कि मैं एक टाइम पे आईएएस बनूँ, बट मुझे नहीं पता था कि मेरी मंजिल कुछ और है।
फिर कैसे आईएएस के तरफ आपका बन, सपना बनने का था, लेकिन आप कैसे फैशन की तरफ मूव, आखिर वो क्या इंसिडेंट था आपको लगा कि नहीं मुझे अब इसमें ही जाना है?
जी। सेंट जेवियर्स कॉलेज में मैं इंटरमीडिएट परस्यू करती थी पाँच साल पहले और वहाँ पे मुझे मेरे फ्रेंड ने बोला कि ये कपड़ा है आपको पहन करके रिप्रेजेंट करना है, वो फैशन डिज़ाइनर है और मुझे उस टाइम पे मॉडलिंग का मतलब भी नहीं पता था। बट एक बार जब मैं रैम्प पे गई तो मुझे लगता है मेरे अंदर से वो चीज़ है कि मुझे दोबारा करना है, दोबारा करना है। तो मैंने दो से तीन ट्राई किया। फिर सबसे पहले मैंने शो जीता था मिस खादी, जो कि मुरादाबादी में दस दिनों का लगता है हमारा सेमिनार, तो कॉम्पिटिशन होता है मिस खादी, तो मैं वो जीती। फिर मुझे लगा कि चलो अब ये तो मैंने कर लिया, मुझे स्टेट रिप्रेजेंट करना है, तो स्टेट किया, नेशनल किया, फिर अब इंटरनेशनल आ गई।
घर में बात करेंगे तो कितने आपके भाई बहन हैं, क्या कुछ वो लोग कर रहे हैं?
घर पे मेरी छोटी बहन है, वो बीएससी बायोटेक कर रही है, उसे एक मेडिकल लाइन पे जाना है। और मेरे डैड है आर्मी ऑफिसर है, वो रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर है, अभी वो बिजनेस है। और मेरी मॉम हाउस वाइफ है।
बहन का शौक नहीं है कि वो फैशन में जाए, उनकी इच्छा नहीं है?
जी नहीं, उसे शुरुआत से मेडिकल लाइन में जाने का शौक़ था, तो उसे उस लाइन पे जाने का शौक़ है। मेरे मॉम डैड बोलते हैं तू कैसे अलग निकल गई <laughs> because मुझे लगता है कि अगर दूसरे फील्ड में सारे बच्चे नाम रोशन करें तो इस फील्ड में हमारे झारखंड के नाम क्यों ना आगे जाए। और मुझे ये बहुत ही ज़्यादा खुशी है क्योंकि लोग, मैं कभी भी कहीं पे भी ऑडिशन देने के लिए जाती हूँ तो लोग मुझे बोलते हैं आप दिल्ली से हो, आप बॉम्बे से हो, क्योंकि हमें अपने ऊपर में बहुत ही ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। आप जहाँ बैठ रहे हो वो बैठने का पोजीशन, आप जब लोगों के साथ खाना खा रहे हो इंटरनेशनल पार्टिसिपेंट, तो वो किस स्टाइल में खाना चाहिए, आप जब बोल रहे हो क्या बातें होनी चाहिए, तो काफ़ी चीज़ों को लोग जज करके बोलते हैं कि आप दिल्ली से होंगे या बॉम्बे से हो। मैं बोलती हूँ मैं यहाँ से नहीं हूँ, मैं झारखंड से हूँ। तो लोग मुझे बोलते हैं <laughs> ओके धोनी सिटी, मैंने बोला या धोनी सिटी।
आपकी आ, आप क्या बोलेंगी, आप
अब मैं बोलूँगी कि ना कि धोनी, अब बहुत सारे लोगों के नाम से झारखंड जाना जाता है।
क्या कुछ कहना चाहेंगे खासकर हमारे वो उन दर्शकों को और जो वो लड़की जो आपको देख रही है जिन्हें लगता है कि नहीं फैशन और ग्लैमर की दुनिया में भी आप नाम रोशन कर सकती हैं, लेकिन क्योंकि उन्हें ये भी लगता है कि इस, इस ये एक ऐसा फील्ड है जहाँ बहुत सारे कॉम्प्रोमाइज़ेस करनी पड़ती हैं। आप भी इस बात को मानती हैं, क्या ऐसा है?
मैं ये बोलना चाहूँगी, देखिए नेगेटिविटी तो हर एक फील्ड में है। एक मॉडलिंग और एक्टिंग के फील्ड में नहीं, आप एक छोटे से बिजनेस कंपनी में या किसी भी कंपनी में काम करें, आपको नेगेटिव लोग बहुत सारे मिलेंगे, बट आपको उस नेगेटिविटी से किस तरीके से डील करना है वो आपको आना चाहिए। अगर आपको कुछ नेगेटिव दिख रहे है तो आप वहाँ से चले जाएँ या उस चीज़ों में ना जाए। जहाँ तक बात है कॉम्प्रोमाइजिंग की, मुझे लगता है कि ये चीज़ें हर एक जगहों में है, ये बस मॉडलिंग के फील्ड में नहीं है। हाँ, इन चीज़ों को इन सारी चीज़ों से कंपेयर करके आगे लाया गया है, बट मुझे लगता है कि आप जैसे हो आप अपने आप को वैसे डिफाइन करो। अगर आप इन चीज़ों के लिए कंफर्टेबल नहीं हो, अगर आप ये सब चीज़ें नहीं करते तो आप बिल्कुल नहीं जाए, क्योंकि आपको अपने टैलेंट के नाम से आगे जाना है, इन सारी चीज़ों के से आगे नहीं जाना है। और एक लास्ट बात मैं बोलना चाहूँगी that never give up, always focus. अपने आप पे हमेशा आत्मविश्वास बनाए रखें और पेशेंस रहे, बिकॉज आजकल के जनरेशन में मैं एक यंग जनरेशन हूँ, मैं ये बोलना चाहूँगी दैट पेशेंस की बहुत कमी है। तो अगर आप पेशेंस रहेंगे, फोकस रहेंगे, काम करते जाएंगे तो इन चीज़ों की ज़रूर आपको हासिलता मिलेगी।
बिल्कुल, हमारे साथ इस वक्त एंजेलिना मैरी तिर्की बात कर रही थी, जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर झारखंड का और भारत का नाम रोशन की हैं और जिन्होंने कहा है कि नेवर गिव अप, और आप इसी तरीके से मेहनत करते रहें तो मंजिल ज़रूर आपको मिलेगी। और हर फील्ड में कॉम्प्रोमाइज़ेज़ है, लेकिन ये आपको तय करना है कि आप किस तरीके से आगे बढ़ती हैं। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम और खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें The HD News।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।
अगर आप भी यूपीएससी या जेपीएससी परीक्षा में सफल होना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन कीजिए द प्रयास इंडिया रांची को। द प्रयास इंडिया रांची में आपको best faculty, counselling sessions, study material के साथ टेस्ट सीरीज की भी व्यवस्था उपलब्ध है। तो देर किस बात की, अभी ज्वाइन करें द प्रयास इंडिया रांची। और अधिक जानकारी के लिए आप eight three five five nine five one six zero three पर कॉल करें या फिर द प्रयास इंडिया डॉट कॉम पर विजिट करें।